मैं अपने नए प्रोजेक के लिए Google पे कुछ images सर्च का रहा था और उतने में मेरे सामने ये image आई इस image में आप देख सकते हैं एक इंसान अपना बोरिया बिस्तर बांद कर अपने ओपिस से निकल रहा है और उसकी जगर robot ले रहा है क्या सच में ऐसा होगा अगर मुझसे कोई पूचेगा तो मेरा जवाब है नहीं AI विल नॉट रिप्लेस यूगाइज अगर आप AI को नहीं जानते हैं तो आपकी जगर लेने वाला है वह इंसान जिसको AI अच्छी तरह से इस्तमाल करने आता है AI की टूल्स जदा आते AI पर अच्छी तरह से प्रॉंप्ट लिखने आता है तो इसके लिए करना क्या होगा आपको AI टूल्स के बारे में पता हो ना चैए AI की ओपर प्रॉंप्ट कैसे लिखे जाते कैसे उससे काम करवा सकते काम करवाना आना चैए बिसिकली तो चलिए मैं बताने हो लाओ तो seven interesting AI टूल के बारे में जिसे जानकर आपका knowledge बढ़ने वाला है वो आगे चलकर आपको काम में definitely आएगा मैं सदीश आप सबका सबस्वाबत कता हूँ Let's begin सबसे पहला AI टूल चाट GPD नहीं वो मैंने अलरी बतादी है अब मैं बताने आप Google बारीड जिया चाट GPD का कॉंपिटेटर गुगल ने अपना 학교 लांग लांड पिको किया लेकिन इसमें क्या-क्याब बेनफीर ला पे काम करने वांड सब्सेंद्साट GPD परницug सर्च करते हूं, जैसे एक्जाम्पल ले लो, Microsoft ने हाली में अपने Excel के अंदर, Excel 365 के अंदर, Python एक formula या coding इंट्रोडूस किया है, जिसकी मदद से आप data का स्टाटिस्टिक निकाल सकते हैं, तो मैं यही सवाल चाट-GPT को पूछूँगा, पहले मैं चाट-GPT को पूछूँगा, यह पर देखे, Microsoft Office 365 recently include Python in Excel, give me info about that, मैं यह सवाल चाट-GPT को पूछा है, मैं यह पर hit करता हूं, तो यह बता रहा है कि, as of my last knowledge update in September 2021, Microsoft Office 365 did have some integration with Python through various add-ins, right, and extension, तो उसने बोला है कि उसके पास knowledge is September 2021 के पहले का, और उसके इसाब से बहुत सारे और अलग-अलग add-ins से उसकी मत से आप Microsoft Excel या Office 365 में यह add-ins के जरीए आप Python integrate कर सकते हैं, उसने latest नहीं बता है, अल्रेडी हो चुका है, पाइफन आ चुका है, इसके पर मैंने बता दिया आपको, लेकिन यहां पर यह चाट GPT अंसर दे रहा है, लेकिन अगर यही सवाल में Google बाड को पूछूँगा, यह देखिए Google का बाड जो है AI tool, यहां पर यही सवाल में, यही प्रॉंट में, कॉपीपेश करूँगा, टाइप करूँगा, यह दिखाए दे रहा है आपको, और यह क्या information देता है, क्योंकि यह डाइरेक्ली internet से connected है, क्योंकि चाट GPT जो है, वो सब्टेवर 2021 तक का updated, जो फ्री चाट GPT उसकी बात करो, चाट GPT 4.0 आपको स्पेड है, और वो internet के साथ connected है, यह जो 3.5 जो हमें फ्री मिलता है, उसमें मैंने आपको दिखाए, लेकिन अब आप देख सकते हैं, गूगल बाड में क्या होता है, यहाँ पर मैं वही information सेर्च कर रहा हूँ, and now, यहाँ पर आप देख सकते, yes, Microsoft Office 365 recently include Python in Excel, यह बता रहा है directly, क्योंकि उसने latest information लाके दिया, और उससे क्या-क्या हो सकता है, यह उसने बता दिया, right, data cleaning कर सकते, performing कर सकते, create custom visualization यह मैंने अलड़ी उस वीडियो में बताया कि custom visualization, statistical analysis आप कैसे कर सकते हैं, क्योंकि यह पर इस information को email के साथ शेर कर सकते हैं, या फिर आप इस इसे docs के रूप में export करना चाहते है, किसी को email करना चाहते है, share करना चाहते है, यहां पर options उन्होंने दिया है already, so google bar latest information आपको यहां पर देता है, वो directly connected है, not just that guys, I am going to tell you a super useful option of google bar, यहां पर छोटा सा plus upload button आपको दिखाए दे रहा है, इस पे click किजे, फिलाल यहां पे JPG PNG web app दिखाय दे रहा है, तो मैं यहां पर upload file पे click करता हूँ, यहां पर upload file पे click करने के बाद यहां पे मेरे पास एक image है, basically graph है, मैं इसे upload कर रहा हूँ, right, जैसे मैं इसे upload करता हूँ, open करता हूँ, यहां पर देखे, मैं एक image file यहां पर image ही upload होगा फिलाल तो, आगे चलकर वो Excel भी देंगे शायद, because chat GPT 4.0 में Excel फाइल भी अपलोड होता है, वो paid है basically, but उसके उपर बाद में कभी वडियो बनाऊगा, फिलाल तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने एक image फाइल अपलोड कर दी है, और वो है एक graph basically, क्या graph है वो आपको मैं दिखाऊंगा फुल स्क्रीन पर यहाँ लेकिन पहले उसमें command या prompt मैं क्या दे रहा हूँ, मैं दे रहा हूँ, give me details from this image, इस image से मुझे detail दो, तो मैं यहाँ पर इस एंटर कर रहा हूँ, इस image से क्या detail वो ढून रहा है, यह basically एक chart है, तो इसे मैं open भी करता हूँ आपको दिखाने के लिए total salary by position, उसे बताए कि total salary by position वहाँ पे salary दिखाए दे रहे है, the position are listed in x-axis, total salary is on the y-axis, उसे प्रॉपर्ली पूरे चार्ट को अनलेसिस किया और वहाँ पे salary कौन सा कितना amount वह भी बता रहे है, sales position की कितनी salary, product manager की कितनी, finance की कितनी, data scientist की कितनी, software engineer, हर एक यहाँ पे department की salary वहाँ उ अब गूगल बार में बहुत कुछ चीज़े होता है, इसकी उपर learn more channel पे dedicated video upload हो रहा है, इसलिए learn more channel का link description में दे रहा हूँ, उसे भी subscribe करके रखना, एक dedicated video की गूगल बार में हम क्या क्या कर सकते, मैं तो एक trailer आपको दिखा है, इस AI tool का, अब इस Google बार से बहुत सारी चीज इसकी मदद से होगा क्या, इसमें आप अपना full length video upload करो, या फिर कोई भी YouTube video upload करो दो, यहाँ पे वो अलग-अलग clip के format में videos generate करके देता है, जिसकी मदद से क्या होगा, एक बड़े video के अंदर के अलग-अलग clip निकालने के लिए आपको अभी video dating करने की या सीखने की ज़रो और आप उन clip को rearrange भी कर सकते है, अब AI tool no.3, जिसमें मैं आपको बता हो कि AI music भी तयार कर सकता है, वीडियो तो edit मैंने आपको दिखा है, clip को cut कर सकता है, वैसे यहाँ पे music भी तयार करता है, bitohan.ai इस website के ज़री आप अपना music तयार कर सकते है, इस website के ज़री आप अपना music त करने के लिए, इसके लिए करना क्या है, bitohan.ai visit करना है, create new track पे क्लिक कीजे, title दीजे track को, उसके बाद यहाँ पे music का duration और tempo से लेक कीजे, उसके बाद आपको यहाँ पे इस लेक करने है, music genre और music genre से लेक करने के बाद यहाँ पे आपका music ready, boom, और इस music को आप बाद में Flair.ai, इसकी मदद से आप अपने किसी भी प्रोडॉक को normal प्रोडॉक को एक अची तरह से background में प्रजेंट कर सकते हैं, यह प्रोडॉक का अलग सा template यहाँ पे design कर सकते हैं, बस आपको क्या करने आपकी product की image यहाँ पे upload कर दीनी है, और उसके लिए कौन सा यहाँ पे effect select करना बस यहाँ पे select कर लेना है, तो जैसे आप यहाँ पे अपने product को upload करके select कर ले तो template यहाँ पी इसका mocking effect करने के लिए graphic designer को बहुत time लगता था, अभी आपको यहाँ पे time ले लगने हो ला है, बस flair.ai visit कर लो और आपने product की image यहाँ पे add कर दो, तो next AI to learn वे ml.com, जिसकी मदद आप वीडियो का background remove कर सकते हैं, हाँ आज तक आपने image का background remove किया था, तो यहाँ पे आप वीडियो का background remove कर सकते हैं, साथ ही में वीडियो में कोई object नहीं चेह, तो आप रिमू कर सकते हैं, वीडियो का noise आप रिमू कर सकते हैं, ऐसे धेर सारी चीज़े आप वीडियो में कर स सकते हैं उसके बाद next AI tool that is AI tool number six which is for presentation guys जी हां अगर आप presentation बनाने के लिए घंटो लगा रहे तो आपको घंटो नहीं अभी मेंटो लगाने मतलब आपको अच्छे से प्रॉंप्ट लिखना है इस पर्टिकुलर AI tool को विजिट करके AI tool का नाम है आपको आपको अपको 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 अपका प्रॉंटेशन के लिए कमांड लिखना है जैसे आप एक सेल्स मैनेजर हो आपको अपने बिजनेस का ग्रोथ करने के लिए प्रिजेशन बनाना है तो act as a sales manager and create a 5 तो इस तरह से आपने प्रॉम्ट दे दिया तो आपके सामने आ जाएगा मतलब आपको यह पर कॉंटेंड रिसेर्च करो यह स्लाइड करो कुछ भी करने के जुरूरत नहीं तोम.app यह वाला जो आपका प्रेजेंटेशन रेडी करके देगा गंटों का में ओने होला है तो यह आप प्रॉम्ट टाइप करोंगे तो आपका एक एमेजिंग सा प्रेजेंटेशन यहां पर बना कि मिल जाएगा जहाँ पर आपको इमेजमेज आड कर के मिलेगा जहां पर आपको आलग लग डिजाइन टेंपलेट्स एड़ करके मिलेंगे इभन आप स्लाइड़ के यह पर में और expert बनना चाहते, chat GPT में basically expert बनना चाहते, Excel के अंदर chat GPT या Office के अंदर chat GPT कैसे इस्तमाल करते है, तो इसके लिए मैंने skill course application पे course design किया, जी हाँ, एक crash course design किया है, और वो बस 9 रुपए उसकी कीमत है, वो आप आप directly enroll करके सीख सकते हैं, गर बैटे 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 with cert अपिकेट, जी हाँ, और skill course application पे मैंने धेर सारे skill courses रखें, जिससे आपका skill definitely improve होगा, ये skill सीख के आप अपने salary increment कर सकते हैं, या फिर आप in-house appraisal round के लिए भी qualify हो सकते हैं, तो जल्दी से जाकर skill course application को download किजिए, और check out क के लिए अपने खेल रुकी, बाई बाई